हेलो फ्रेंड्स, तो IPL सीजन 13 में आज एक और बड़ा मुकाबला खेला जाएगा। मैच होगा दिल्ली कैपिटल्स बनाम राजस्थान रॉयल्स, यानी कि shreyas iyer की टीम बनाम steve smith की टीम। तो ये मैच खेला जाएगा sharjah cricket stadium में, छोटे ग्राउंड में। तो एक बार फिर उम्मीद है कि रनों की बरसात होगी और ये लकी ग्राउंड है राजस्थान रॉयल्स के लिए। हालांकि इस सीजन में इतना अच्छा परफॉर्म नहीं कर पा रहे, लेकिन जो दो मैच जीते हैं वो दोनों sharjah cricket stadium पर ही जीते हैं राजस्थान रॉयल्स ने। और वहीं दिल्ली की बात करें तो वो इस सीजन में काफ़ी अच्छा कर रहे हैं, पाँच में से चार मैच में जीत दर्ज की है, नंबर दो पर है पॉइंट्स टेबल में। आज मैच जीतते हैं तो टॉप पे आ जाएंगे पॉइंट्स टेबल में। तो दोनों ही टीम्स के लिए एक बहुत अहम मैच। राजस्थान और दिल्ली का अगर हम हेड टू हेड देखें IPL हिस्ट्री में, इनके 20 मैच हुए हैं जिसमें से 11 राजस्थान ने जीते और दिल्ली केवल 9 ही जीत पाई है। तो ये दो एडवांटेजेस हैं आज के मैच से पहले राजस्थान के लिए कि पहला कि दिल्ली के खिलाफ उनका परफॉर्मेंस अच्छा रहा है IPL हिस्ट्री में, प्लस sharjah में आज मैच होगा। अबू धाबी और दुबई में तो हारी है ये टीम, लेकिन sharjah में नहीं हारती, दोनों मैच जीते हैं। तो ये पॉजिटिव न्यूज़ है राजस्थान कैंप के लिए। और बात कर लें कि जो आज का मैच होगा इसमें प्लेइंग 11 क्या हो सकती है, तो चेंजेस ज़रूर देखने को मिल सकते हैं, खासकर राजस्थान की टीम में। दिल्ली की टीम विनिंग कॉम्बिनेशन है, पिछला मैच जीत कर आए हैं, राजस्थान हार कर आई है, तो ज़रूर कुछ चेंजेस हो सकते हैं बॉलिंग लाइनअप में, बैटिंग में चेंजेस हो सकते हैं। दिल्ली का हम देखें तो शिखर धवन, पृथ्वी शॉ, shreyas iyer, बैटिंग भी लगातार उनके जो टॉप ऑर्डर के बैट्समैन हैं वो परफॉर्म कर रहे हैं, बॉलर्स भी इनका अच्छा कर रहे हैं, rabada इनके पास हैं, फिर ashwin ने वापसी की थी, अक्षर पटेल ने पिछले मैच में अच्छा किया, तो कंसिस्टेंटली अच्छा कर रहे हैं बॉलर्स और बैट्समैन, एक बैलेंस साइड लग रही है। तो वहीं अगर राजस्थान की बात करें तो उनके टॉप ऑर्डर बैट्समैन कंसिस्टेंट नहीं है। steve smith और संजू सैमसन ने एक दो मैच में अच्छा किया, लेकिन उसके बाद फिर आ, बाकी मैचेस में फ्लॉप रहे। जॉस बटलर ने पिछले मैच में फाइनली एक अच्छी इनिंग्स खेली, लेकिन लगातार अच्छा नहीं कर पा रहे कंसिस्टेंटली। फिर मिडल ऑर्डर की तो प्रॉब्लम है ही, रॉबिन उथप्पा जैसे एक्सपीरियंस खिलाड़ी को बाहर करना पड़ा, आ, उनका रिप्लेसमेंट लाएगा। यशस्वी जायसवाल को मौका दिया गया, लेकिन वो भी नहीं चल पाए, शून्य पे आउट हो गए। और बॉलर्स की बात कर लें, कार्तिक त्यागी, अंकित राजपूत को मौका दिया गया था, लेकिन बहुत एक्सपेंसिव साबित हुए, खासकर अंकित राजपूत। बस एक जॉफ्रा आर्चर और श्रेयस गोपाल को छोड़कर बाकी बॉलर्स इनके फ्लॉप ही रह रहे हैं, तो एक बैलेंस साइड नहीं लग रही। तो देख लेते हैं आज प्लेइंग 11 क्या हो सकती है दोनों ही टीम्स की। पहले बात कर लेते हैं Rajasthan Royals, Steve Smith, Jos Buttler opening कर रहे हैं, नंबर तीन पर संजू सैमसन। यशस्वी जायसवाल देखना होगा उनको मौका देते हैं नहीं, क्योंकि लग नहीं रहा, पहले भी इस सीजन में एक मैच खेल चुके हैं, उसके बाद पिछले मैच में शून्य पे आउट हो गए, तो अगर स्टार्ट अच्छी नहीं मिलेगी तो मुश्किल हो जाएगा, प्रेशर में आ जाएगी मिडल ऑर्डर। तो लग रहा है कि मनन वोरा आज रिप्लेस कर सकते हैं उनको, वो मिडल ऑर्डर में ही मोस्ट प्रोबेबली बैटिंग करेंगे। फिर राहुल तेवतिया, माहीपाल लोमरोल, टॉम करण, फिर जोफ्रा आर्चर, श्रेयस गोपाल, अंकित राजपूत को शायद रिप्लेस कर दें कोई और बॉलर, बढ़िया नहीं खेले। फिर कार्तिक त्यागी तो उनको शायद और मौका दे दें, लेकिन अंकित राजपूत मुश्किल लग रहा है।
तो शायद।
शायद उनकी जगह वरुण अरुण, काफ़ी दिनों से इनका नाम चल रहा है कि वरुण अरुण को टीम में लिया जाएगा, तो फाइनली शायद हमें वरुण अरुण टीम में वापस दिखें। वहीं अगर हम दिल्ली कैपिटल्स की बात करें तो लग नहीं रहा कि कुछ खास चेंज करेंगे, विनिंग कॉम्बिनेशन है, सेम साइड से ही कंटिन्यू करना चाहेंगे। हालांकि अमित मिश्रा ज़रूर IPL सीज़न 13 से बाहर हो चुके हैं, लेकिन इनके पास और भी अच्छे खिलाड़ी हैं, अक्षर पटेल और ashwin दोनों स्पिनर अच्छा कर रहे हैं, पिछले मैच में बहुत बढ़िया परफॉर्म किया दोनों ने, तो इनकी काफ़ी बैलेंस साइड है। पृथ्वी शॉ, शिखर धवन टॉप पे अच्छा कर रहे हैं, shreyas iyer, फिर rishabh pant, शिमरॉन हेटमायर, फिर मार्कस स्टोइनिस, बहुत बढ़िया पारी खेली स्टोइनिस ने पिछले मैच में, अच्छा तक लगाया था। फिर अक्षर पटेल, हर्षल पटेल, ashwin, कगिसो rabada और एनरिक नॉर्किया। तो ये लाइकली 11 है दिल्ली कैपिटल्स की। तो ये मैच खेला जाएगा sharjah cricket stadium में, छोटा ग्राउंड है, तो यहाँ एक बार फिर उम्मीद है कि रनों की बरसात होगी, चौके छक्के लगेंगे, क्योंकि हर मैच लगभग जो ये स्टेडियम में हो रहा है 200 रन तो बन ही रहे हैं। तो एक बार फिर उम्मीद है रोमांचक मैच होगा, कांटे की टक्कर होगी, and may the best team win.